हेलो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल क्रिकेट पे। दोस्तों, आज का हमारा पेपर यूपी टेट 2018 का upper primary level का पेपर होगा। आज हम 2018 की upper primary level के पेपर में 30 क्वेश्चन साइकोलॉजी के आए थे, उसको हम इस वीडियो में देखेंगे। क्वेश्चन है वो कुछ आपको एकदम रिपीटेड मिलेंगे और कुछ क्वेश्चन है वो वास्तव में अच्छे हैं, इसलिए आप वीडियो को स्किप ना करके पूरा देखें ताकि आपको इसका पूरा फ़ायदा वो मिल सके। आपको मैं जल्दी से बता दूं, इससे पहले हमने यूपी टेट के 2018 का पेपर आज कंप्लीट हो जाएगा और 2019 का हमने पहले ही कर लिया है। इसके अलावा एच टेट का पेपर है, आर टेट या रीट के पेपर हमने कंप्लीट कर लिए हैं। R P S C first grade के एग्ज़ाम के भी लगभग पूरे पेपर हमने कर लिए हैं। तो इस प्रकार लगभग एक हज़ार से ऊपर क्वेश्चन है वो साइकोलॉजी के आपको इस चैनल पे मिल जाएंगे। अलग अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है सबकी, आप ज़रूर देखें उन प्लेलिस्ट को भी, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों बिना किसी देरी के हम शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। तो ये देखिए दोस्तों, आपके सामने आपको दिख रहा होगा द्वितीय पारी upper primary level का ये पेपर है और हमारे पास जो प्रश्न पुस्तिका सीरीज है वो बी है। आप देख सकते हैं इसके हम तीस प्रश्न है वो अभी करेंगे कंप्लीट। तो पहला क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें शिक्षण विधि का चयन करते समय निम्न में से किसको ध्यान में रखने की आवश्यकता नहीं है? अभिभावक की पृष्ठभूमि, विद्यार्थियों का मानसिक स्तर, व्यक्तिगत भेद और विषय की विशिष्ट प्रकृति। तो दोस्तों अच्छा क्वेश्चन है, लेकिन इजी क्वेश्चन हम इसको बोल सकते हैं। इसमें पूछा गया है कि शिक्षण विधि का चयन करते समय निम्न में से किसको ध्यान में रखने की आवश्यकता नहीं है। अब आवश्यकता किस चीज़ की नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे सीधा सीधा हो जाएगा कि आवश्यकता नहीं है अभिभावक की पृष्ठभूमि की। तो मतलब जो स्टूडेंट पढ़ते हैं उसके गार्जियंस की पृष्ठभूमि क्या है, इसका कोई शिक्षण विधि के चयन करते इसमें लेना देना नहीं है। तो इजी क्वेश्चन हो जाएगा, पहले क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर फर्स्ट वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। निम्न में से कौन सी बाल्यावस्था की एक विशेषता नहीं होती है? जिज्ञासा की कमी, अभिवृद्धि में स्थिरता, सामूहिकता की प्रबलता, समूह और खेलों में सहभागिता। तो दोस्तों बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है, नहीं है बात कर रहा है तो जिज्ञासा की कमी, ऑप्शन नंबर एक है ये मतलब गलत हो जाएगा क्योंकि बाल्यावस्था में जिज्ञासा पाई जाती है, जिज्ञासा की कमी है, ये बात इसमें गलत लिखी गई है। तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट है वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। निम्न में से कौन सा सर्जनात्मक प्रक्रिया में संबंधित नहीं है? अभिप्रेरण, आयोजन, प्रबोधन और उद्भवन। तो दोस्तों अच्छा क्वेश्चन है, ये बहुत ही शानदार क्वेश्चन है कि इसमें पूछा गया है कि सर्जनात्मकता में, एक मिनट, सर्जनात्मक प्रक्रिया से संबंधित नहीं है, सर्जनात्मक प्रक्रिया से संबंधित नहीं है तो अभिप्रेरणा, अभिप्रेरणा मतलब ऑप्शन नंबर फर्स्ट है वो यहाँ पे राइट हो जाएगा। मोटिवेशन है वो सर्जनात्मक प्रक्रिया से संबंधित नहीं है, जबकि आयोजन, प्रबोधन और उद्भवन है वो सर्जनात्मक प्रक्रिया से संबंधित होते हैं। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। निम्न में से कौन सा वृद्धि और विकास का प्रथम चरण है? सामाजिक विकास, नैतिक विकास, शारीरिक विकास और मानसिक विकास। तो इसमें पूछा है कि कौन सा वृद्धि और विकास का प्रथम चरण है। प्रथम चरण है तो दोस्तों सबसे पहले आप सबको पता होगा कि सबसे पहले शारीरिक विकास होता है। ऑप्शन नंबर तीन है वो बिल्कुल राइट हो जाएगा, शारीरिक विकास।
अब अगला क्वेश्चन है, सीखना एक तरह के व्यवहार का विस्तार है, संशोधन है, बचाव है और प्रसार है। तो सीखना क्या है, एक प्रकार के व्यवहार का क्या है, यहाँ पे हो जाएगा संशोधन है। सीखना एक तरह के व्यवहार का संशोधन है, मॉडिफिकेशन। इंग्लिश वाला आप देखोगे तो मॉडिफिकेशन, ऑप्शन नंबर सेकंड है वो यहाँ पे राइट हो जाएगा, संशोधन है। सीखना एक तरह के व्यवहार का संशोधन है। अब अब है अगला क्वेश्चन, स्किनर बॉक्स का प्रयोग किया जाता है प्रसूत अनुबंधन के लिए, चालक अधिगम के लिए, शाब्दिक अधिगम के लिए और आकस्मिक अधिगम के लिए। तो दोस्तों स्किनर बॉक्स का प्रयोग किया जाता है, ये तो इजी क्वेश्चन हो जाएगा एकदम से, प्रसूत अनुबंधन के लिए, ऑपरेट कंडीशनिंग, ऑप्शन नंबर एक है वो यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा, प्रसूत अनुबंधन के लिए। अब आता है अगला क्वेश्चन, बुद्धि मापन की भाटिया बैटरी परीक्षण में है आठ उप परीक्षण, सात उप परीक्षण, पाँच उप परीक्षण और सात उप परीक्षण। तो दोस्तों अच्छा क्वेश्चन है ये भी, इसमें हो जाएगा पाँच उप परीक्षण। तो बुद्धि मापन की जो भाटिया बैटरी परीक्षण है उसमें पाँच उप परीक्षण है, ऑप्शन नंबर तीन है वो यहाँ पे राइट हो जाएगा, पाँच उप परीक्षण। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, किंडरगार्टन विधि का प्रतिपादन किसने किया था? मोंटेसरी, फ्रोबेल, डाल्टन और कुक। तो दोस्तों ये भी मतलब एकदम फैक्ट पूछा है सीधा कि किंडरगार्टन विधि वो किसके द्वारा दी गई है, तो इजी क्वेश्चन है ये तो फ्रोबेल के द्वारा। ऑप्शन नंबर तीन है वो यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा, फ्रोबेल। अब अगले क्वेश्चन, संकलनात्मक परामर्श के जन्मदाता हैं रोजर्स, विलियमसन, थॉर्न और इनमें से कोई नहीं। तो ये एक मतलब आपको नया क्वेश्चन मिला होगा कि संकलनात्मक परामर्श के जन्मदाता हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा थॉर्न। ऑप्शन नंबर तीन है वो बिल्कुल राइट है, थॉर्न। तो दोस्तों जो आपको एकदम नया क्वेश्चन या अलग क्वेश्चन मिले आप उसका या तो स्क्रीनशॉट ले लें या फिर एक जगह नोट कर लें ताकि आपको पढ़ने में या रिवीजन में आसानी रहे। बाकी आप पूरा वीडियो भी देख सकते हैं, दो या चार दिन या पाँच दिन बाद में एक बार फिर पूरे वीडियो को स्पीड से रिवीजन कर लें ताकि आपको एकदम कंठस्थ वो क्वेश्चन समझ में आ जाएँ और याद हो जाएँ। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। छात्र के अवांछित व्यवहार के संशोधन हेतु सबसे प्रभावी विधि है उसे नज़रअंदाज करना, उसे माता पिता उसके माता पिता को सूचित करना, छात्र को दंडित करना या अवांछित व्यवहार के कारणों का पता लगाना तथा उपचारों का सुझाव देना। तो अवांछित व्यवहार के संशोधन हेतु सबसे प्रभावी तरीका वो है अवांछित व्यवहार के कारणों का पता लगाकर उसके उपचारों का या सुझाव देना। ऑप्शन नंबर फोर है वो यहाँ पे राइट हो जाएगा। अब बात करते हैं डिसलेक्सिया संबंधित है। हर क्वेश्चन हर पेपर में एक डिसलेक्सिया या फिर डिसकैलकुलिया, ये दो तीन नाम हैं, ये तो हर पेपर में आ रहे हैं, तो आपको ये तो एकदम से याद हो गया होगा। डिसलेक्सिया क्या है? गणितीय कौशल संबंधी समस्या, लेखन संबंधी समस्या, पढ़ने संबंधी समस्या या वाक क्षमता संबंधी विकार। तो दोस्तों ये तो इजी क्वेश्चन है एकदम से, ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पे हो जाएगा, पढ़ने संबंधी समस्या। आप सबको पता है कि लेखन संबंधी समस्या होती है वो डिस्ग्राफिया हो जाती है और गणितीय संबंधी जो समस्या होती है उसको डिसकैलकुलिया कहते हैं। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की।
ब्रेल लिपि एवं टेप रिकॉर्डर किसके लिए शैक्षिक प्रावधान के रूप में प्रयोग किए जा सकते हैं? अस्थिबाधित विद्यार्थी, श्रवणबाधित विद्यार्थी, दृष्टिबाधित विद्यार्थी और शारीरिक रूप से विकलांग विद्यार्थी। तो दोस्तों ये भी मतलब इजी क्वेश्चन है कि ब्रेल लिपि और टेप रिकॉर्डिंग किसके लिए शैक्षिक प्रावधान के रूप में प्रयुक्त किए जा सकते हैं? तो यहाँ पे हो जाएगा दृष्टिबाधित विद्यार्थी। ऑप्शन नंबर तीन है वो ये भी बिल्कुल राइट हो जाएगा, दृष्टिबाधित विद्यार्थी। अब आता है सी डब्ल्यू एस एन का अर्थ है एकांगी आवश्यकता वाले बच्चे, विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे, मजबूत आवश्यकता वाले बच्चे और मृदु आवश्यकता वाले बच्चे। तो यहाँ पे हो जाएगा सी डब्ल्यू एस एन होता है child with special need. Option number second वो बिल्कुल राइट हो जाएगा, विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे। इसका इसकी फुल फॉर्म होती है चिल्ड्रेन विथ स्पेशल नीड्स या चाइल्ड विथ स्पेशल नीड्स। कोई भी मतलब जो भी ऑप्शन में दिया होगा वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो इसमें हो जाएगा विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्न में से कौन सा परामर्श का एक तत्व नहीं है? विश्वास, वर्तिक बुद्धि, साक्षात्कार और संप्रेषण। तो परामर्श का एक तत्व कौन सा नहीं है दिए गए चार ऑप्शनों में से? तो यहाँ पे हो जाएगा वर्तिक बुद्धि। ऑप्शन नंबर सेकंड है वो बिल्कुल राइट हो जाएगा, वर्तिक बुद्धि या प्रोफेशनल ग्रोथ। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। मनोविज्ञान शाला उत्तर प्रदेश कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये तो यूपी टेट का पेपर है इसलिए ये क्वेश्चन आ गया, बाकी राजस्थान से संबंधित होगा तो ऐसा क्वेश्चन आपको नहीं आएगा कि मनोविज्ञान शाला उत्तर प्रदेश है वो कहाँ स्थित है, इलाहाबाद में है या लखनऊ, आगरा और वाराणसी। तो यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों इलाहाबाद। ऑप्शन नंबर फर्स्ट वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। अब आता है अगला क्वेश्चन, जो संबंध स्किनर का चूहों से तथा थॉर्नडाइक का बिल्लियों से था वही संबंध कोहलर का था, मुर्गियों से, बंदरों से, कुत्तों से और वनमानुषों से। तो दोस्तों ये भी अच्छा क्वेश्चन है कि ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है। आप सबको पता होगा कि स्किनर ने चूहों पर प्रयोग किया था और थॉर्नडाइक ने भूखी बिल्ली पर प्रयोग किया था। इसी प्रकार कोहलर ने वनमानुष पर प्रयोग किया था। चिंपाजी, आप सबको ये नाम याद आ रहा होगा, वनमानुष पर प्रयोग किया था। यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। अब आता है अधिगम का पठार है, अधिगम में दोष, अधिगम की समाप्ति, अधिगम में अवरुद्ध वर्धन और अधिगम में अवरोध। तो अच्छा क्वेश्चन है ये भी कि अधिगम का पठार है वो क्या चीज़ है? तो यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर तीन, अधिगम में अवरुद्ध वर्धन। ऑप्शन नंबर तीन है वो यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा, अधिगम में अवरुद्ध वर्धन, ऑप्शन तीन। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। द बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म नामक पुस्तक के लेखक हैं हल, स्किनर, पावलोव और थॉर्नडाइक। तो अच्छी बात क्वेश्चन है दोस्तों ये भी कि द बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म है वो बुक है वो किसके द्वारा लिखी गई है? तो यहाँ पे हो जाएगा स्किनर की। ऑप्शन नंबर तीन है वो बिल्कुल राइट हो जाएगा स्किनर। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की।
छात्रों में सही व्यवहार के प्रशिक्षण हेतु सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? दंड, पुरस्कार, प्रशंसा, सही व्यवहार का प्रस्तुतिकरण। तो छात्रों में सही व्यवहार के प्रशिक्षण हेतु सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या चीज होगी इनमें? तो यहाँ हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, सही व्यवहार का प्रस्तुतिकरण। मतलब जो व्यवहार सही है उसको उनके सामने प्रस्तुत करना ताकि उनका अनुकरण करते हुए बच्चा भी वो व्यवहार है वो सीखने की कोशिश करेगा। तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। अब अगला क्वेश्चन, समस्या समाधान में लक्ष्य प्रवणता के संप्रत्यय को किसने प्रस्तावित किया था? कैंडलर, हल, कोहलर और ब्रिक। तो दोस्तों क्वेश्चन क्या है कि समस्या समाधान में लक्ष्य प्रवणता के संप्रत्यय को किसने विकसित किया था? तो ये भी आपको एक नया क्वेश्चन देखने को मिला है। तो ये हो जाएगा हल, ऑप्शन नंबर तीन। समस्या समाधान में लक्ष्य प्रवणता का संप्रत्यय वो हल ने दिया था, ऑप्शन नंबर तीन वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। इनमें से सूक्ष्म शिक्षण की विचारधारा से संबंधित नहीं है David Hume, C W Allen, Bush और एचिसन। तो सूक्ष्म शिक्षण की विचारधारा से कौन संबंधित नहीं है? तो यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों डेविड ह्यूम, ऑप्शन नंबर एक है वो सूक्ष्म शिक्षण की विचारधारा से संबंधित नहीं है। अब अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा शिक्षण अधिगम का स्तर नहीं है? परावर्ती स्तर, स्मृति स्तर, अवबोध स्तर और दूरवर्ती स्तर। तो दोस्तों ये भी क्वेश्चन है वो रिपीटेड क्वेश्चन है, ऐसा ही क्वेश्चन हमने पहले कर लिया है एक। तो यहाँ पे हो जाएगा दूरवर्ती स्तर, ऑप्शन नंबर फोर है वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। निम्न में से कौन सा शिक्षण अधिगम का स्तर नहीं है? तो यहाँ पे हो जाएगा दूरवर्ती स्तर या distance level, option number four है वो यहाँ पे राइट हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सी कक्षा शिक्षण में जनतांत्रिक शिक्षण नीति नहीं है? योजना, अन्वेषण, व्याख्यान और मस्तिष्क उद्वेलन। तो यहाँ पे जनतांत्रिक कह दो या फिर प्रजातांत्रिक कह दो, बात एक ही है। तो प्रजातांत्रिक या जनतांत्रिक शिक्षण नीति कौन सी नहीं है? ऑप्शन नंबर तीन व्याख्यान विधि, वो जनतांत्रिक या प्रजातांत्रिक विधि नहीं होती है। ऑप्शन नंबर तीन वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। निम्न में से कौन सी समावेशी शिक्षा की एक विशेषता नहीं है? यह दिव्यांग बालकों की देखभाल से उनकी शिक्षा और व्यक्तिगत विकास की ओर सेवा में बदलाव है। समावेशी शिक्षा एक सतत प्रक्रिया है, यह कोई उपार्जित अवस्था या उत्पाद नहीं है। यह केवल विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के सीखने में अभिवृद्धि करती है और यह सभी विद्यार्थियों की क्षमताओं को अधिकतम स्तर तक बढ़ाना चाहती है। तो दोस्तों ये भी अच्छा क्वेश्चन है। तो इसमें हमसे पूछा गया है कि समावेशी शिक्षा की विशेषता क्या नहीं होती है। तो ये बात है, मैंने आपको बहुत बार कह दिया कि समावेशी शिक्षा का मतलब है विशेष आवश्यकता वाले बच्चे और सामान्य बच्चे दोनों को एक साथ एक ही कक्षा में बैठाकर जो पढ़ाना होता है वो समावेशी शिक्षा होती है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर तीन है वो सिर्फ विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के सीखने में वृद्धि की बात कर रहा है, इसलिए ये है वो कथन गलत हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की।
निम्न में से कौन सा फ्लेंडर की अंतःक्रिया विश्लेषण प्रणाली से संबंधित नहीं है? अभिभावक कथन, शिक्षक कथन, छात्र कथन और मौन। तो दोस्तों ये भी अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पे हो जाएगा अभिभावक कथन। तो निम्न में से कौन सा फ्लेंडर की अंतःक्रिया विश्लेषण प्रणाली से संबंधित नहीं है? तो अभिभावक कथन, ऑप्शन नंबर फ़र्स्ट। आप सबको याद आ रहा होगा अगर हमने आपने कल वाला पेपर देखा था, F I A C S की फुल फॉर्म आई थी फ्लेंडर इंटरेक्शन एनालिसिस। अब यहाँ पे एक कैटेगरी खा गया, ये कैटेगरी सिस्टम फुल फॉर्म थी F I A C S. तो वहाँ पे क्वेश्चन आया था कि F I A C S वो किससे संबंधित है? तो फ्लेंडर से। और आज आ गया कि फ्लेंडर की अंतःक्रिया विश्लेषण प्रणाली से संबंधित क्या नहीं है? तो अभिभावक कथन। तो नीचे वाले तीन हैं वो इससे संबंधित है, शिक्षक, छात्र और मौन। तो दोस्तों एक ही मतलब पेपर देखने से लगभग आप अगर पूरे पेपर देख लोगे एग्जाम तक हम लगभग दो तीन हज़ार क्वेश्चन कर लेंगे आराम से, तो आपका पूरी साइकोलॉजी एकदम से क्वेश्चन के माध्यम से ही कंप्लीट हो जाएगी। अब बात करते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की। संभाषण में अर्थ की लघुत्तम इकाई है पद, रूपग्राम, ध्वनिग्राम और शब्द। तो संभाषण में पूछ रहा है कि कोई आदमी मतलब दो आदमी मान लो या कोई भी दो है वो बातचीत करते हैं, संभाषण करते हैं, तो उसमें अर्थ की लघुत्तम इकाई है वो क्या होती है? तो यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों रूपग्राम, ऑप्शन नंबर तीन। ऑप्शन नंबर तीन है वो यहाँ पे बिल्कुल राइट है, रूपग्राम। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। हम करके सीखते हैं किसने कहा था? सिम्पसन, योकम, डॉक्टर मेस और कोलसनिक। तो हम करके सीखते हैं ये बात आप सबको याद आ रही होगी, तो ये कहा था डॉक्टर मेस ने। ऑप्शन नंबर सेकंड है वो यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। लेकिन किलपैट्रिक ने भी ये बात उससे मतलब प्रायोजना विधि है उस टाइम कहा था, लेकिन उससे पहले भी हम करके सीखते हैं ये बात की थी डॉक्टर मेस ने। ऑप्शन नंबर सेकंड है वो बिल्कुल राइट है। दोस्तों मैं आपको जो आंसर बता रहा हूँ एकदम आंसर की जो ऑथेंटिक आंसर की लास्ट में जारी करता है बोर्ड, उस आंसर की से मैं आपको आंसर बता रहा हूँ ताकि एक भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं हो मेरी वजह से। तो एकदम पूरा ध्यान रखकर मैं आपको वीडियो बनाता हूँ। तो वीडियो अगर आपको पसंद आए तो आप लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि उनको भी फ़ायदा मिल सके। और कुछ क्वेश्चन जैसे हम बात करें इसमें हम करके सीखते हैं तो ये किसने कहा था? डॉक्टर महेश ने। ऐसे क्वेश्चन ही आपको अन्य लोगों से मतलब आगे लेकर जाएँगे ताकि आपका सिलेक्शन है वो सौ परसेंट श्योर हो सके। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। निम्न में से कौन सा शिक्षण का स्तर नहीं है? चिंतन, स्मृति, बोध और वर्णन। तो दोस्तों ये भी इजी क्वेश्चन हो जाएगा। तो यहाँ पे शिक्षण का स्तर कौन सा नहीं होता? वर्णन। ऑप्शन नंबर फोर है वो बिल्कुल राइट हो जाएगा, वर्णन। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। शिक्षण की अंतःक्रियात्मक अवस्था में मुख्य संक्रिया होती है प्रत्यक्षीकरण की, क्रिया और प्रतिक्रिया की, निदान की और उपयुक्त सभी। तो दोस्तों ये भी अच्छा क्वेश्चन है। तो शिक्षण की अंतःक्रियात्मक अवस्था में मुख्य संक्रिया होती है क्रिया और प्रतिक्रिया की। ऑप्शन नंबर सेकंड वो बिल्कुल राइट हो जाएगा, ऑप्शन सेकंड।
अब बात करते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन की। एक बालक काली गाय, काला कुत्ता और काली वस्तुओं को देखकर डरने लगता है। इस प्रकार के अनुबंधन में निहित है उद्दीपक सामान्यीकरण, अनुक्रिया सामान्यीकरण, अनुक्रिया अनुबंधन और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों ये भी अच्छा क्वेश्चन है। तो एक बालक है वो काली गाय या काला कुत्ता काली वस्तुओं को देखकर वो डरने लगता है, मतलब उसमें काले रंग को देखकर भय उत्पन्न हो गया, तो ये हो जाएगा उद्दीपक सामान्यीकरण। ऑप्शन नंबर फर्स्ट वो यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा, उद्दीपक सामान्यीकरण। तो दोस्तों इस प्रकार आज का हमारा पेपर वो कंप्लीट हो चुका है। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो को आप लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो दोस्तों मिलते हैं जल्दी दूसरे वीडियो में। Thank you, जय हिंद, जय भारत।